जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S Sharma Bhardwaj चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, अगर संतान प्राप्ति में रुकावट आ रही है, आप संतान प्राप्ति के लिए प्रयत्न कर रहे हैं, पुत्र प्राप्ति के लिए कर रहे हैं, या जिनके वैवाहिक जीवन में रुकावट है, विवाह रिश्ता नहीं हो पा रहा, हर मनोकामना को पूरा करने वाला एक छोटा सा उपाय बता रहे हैं। इस उपाय को करने से कुंडली के जो अशुभ ग्रह होते हैं वो शांत हो जाते हैं, सभी बंधन खुल जाते हैं। अगर किसी ने कुछ बंधन किया है वो बंधन भी खुल जाता है। ये अचूक उपाय है। इस उपाय को आप केवल सोमवार के सोमवार कर लो, तीन सोमवार के बाद में असर दिखाई देने लग जाएगा, सात सोमवार तक तो कार्य सिद्ध हो जाएगा। आपको इसमें करना यह है कि आपको बेलपत्र लेने हैं। बेलपत्र का ध्यान रखें, बेलपत्र बिल्कुल साबुत होने चाहिए, कहीं से कटे फटे नहीं होने चाहिए। बेलपत्र लें, कितने बेलपत्र? जितनी आपकी उम्र है। जैसे आप सैंतीस साल के हो गए, पच्चीस साल के हो गए, तीस साल के हो गए, उतने बेलपत्र के पत्ते लें। अगर उतने नहीं मिलते हैं तो आप एक बेलपत्र के पत्ते के द्वारा भी या दो या चार जो मिल जाए उनसे भी कर सकते हैं, क्योंकि बेलपत्र शिवलिंग पर चढ़ा हुआ भी हमेशा धोकर के चढ़ाया जा सकता है। आपको एक बर्तन में जल और उसमें कच्चा दूध डालना है, उसमें बेलपत्र को डाल लो। आपको एक से आठ दाने चावल के लेने हैं, लाल चंदन लेना है। आप जाकर के सबसे पहले भगवान भोलेनाथ का अभिषेक कीजिए। उसके बाद में एक से आठ दाने चावल के, जहां जलेरी होती है, जल गिर के नीचे तरफ जाता है, नाग का चिन्ह बना होता है अशोक सुंदरी के स्तर, उस जगह पर चढ़ा दें चावल के दानों को। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय कह करके। साबुत के दान, चावल के दाने साबुत होने चाहिए, टूटे फूटे नहीं होने चाहिए। और जो बेलपत्र के पत्ते हैं, आपको करना यह है कि एक बेलपत्र का पत्ता लिया जो जल में डूबा हुआ है, और चिकनी साइड में आपको चंदन की तीनों पत्तों पर बिंदी लगानी है और ओम नमो भगवते महादेवाय नमः क्या मंत्र? ओम नमो भगवते महादेवाय नमः। इस मंत्र को बोल करके बेलपत्र का पत्ता चढ़ा दिया, फिर अपनी मनोकामना बोली। ऐसे वो सारे पत्ते चढ़ाने, अगर वही पत्ता चढ़ाया, फिर धोया जल में, फिर उसमें डाला, धोया कच्ची लस्सी में, फिर लिखा, फिर उसके बाद में फिर चढ़ा दिया। इस तरह से चढ़ा करके उसके बाद में आपको घी का दीपक जलाना है, भगवान शिव जी की आरती करनी है। इसके बाद चावल की जो दाने, उनमें से कुछ दाने उठा के ले आए और ला करके उन दानों को दूध के साथ में खा लेना है। केवल इतना करना है। इस उपाय को आप सोमवार के सोमवार करें, सारे बंधन खुल जाएंगे। अगर किसी का कोख बंधन है तो कोख बंधन में इस उपाय को करने के बाद चावल के दानों के साथ साथ एक बेलपत्र का पत्ता भी ले आई और ला करके रात को अपने पेट पर बांध करके सोएं और दूसरे दिन उस पत्ते को ले जा करके पीपल के नीचे रख आए। केवल इस उपाय को साथ में कर लें, कोख बंधन भी खुल जाता है। दोस्तों, इससे जो सारे कार्य सिद्ध हो जाते हैं। अगर आप नौकरी के लिए, विवाह के लिए प्रयत्न कर रहे हैं तो उस बेलपत्र के पत्ते को लेकर के अपने पर्स में रख लें तो आपका कार्य सिद्ध हो जाएगा। इस उपाय को जरूर करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को जय श्री कृष्ण।